तो आध्यात्मिकता का मतलब क्या हुआ? हम सोल से अपने आप को पहचानें कि मैं रियल में मेरा वास्तविकता मेरी क्या है, ये शरीर नहीं है, मेरा सोल है। सोल एक एनर्जी है और हमारी जो एनर्जी बॉडी है उसके अंदर उस एनर्जी से ही पूरी बॉडी के अंदर एनर्जी का फ्लो होता है। वो सोर्स होता है, वो एनर्जी को लेता है, रिसीव करता है और उसके बाद वो पूरी बॉडी में एनर्जी को देता है। जहां जहां हमारे एनर्जी सेंटर्स में हमारे मेंटल ब्लॉक्स की वजह से एनर्जी का फ्लो रुक जाता है, तो वहीं पर वो ग्रंथि जो उस ऊर्जा चक्र से जुड़ी हुई है और उस ग्रंथि से जो अंग जुड़े हुए हैं वहां तक ऊर्जा नहीं पहुंच पाती। और जब वो वहां पर नहीं पहुंच पाती है तो वो अंग अपनी कार्य क्षमता जो उसकी है, जो हंड्रेड परसेंट जो कैपेसिटी है, वो कैपेसिटी उसकी धीरे धीरे कम होने लगती है। जब उसकी कैपेसिटी कम होने लगती है तो हम ऐसा महसूस करते हैं कि ऐसा फील हो रहा है, ऐसा लग रहा है, लेकिन हम पता नहीं कर पाते कि ऐसा क्यों लग रहा है। धीरे धीरे अगर वो स्थिति लंबी रहती है तो वो अंग पूरी तरह से ऊर्जा विहीन हो जाता है और काम करना बंद कर देता है। इस स्थिति में जाके हम डॉक्टर के पास जाते हैं कि मुझे कुछ ऐसा फील हो रहा है, मुझे कुछ ऐसा लग रहा है, जबकि उसका ओरिजिन बहुत पहले हो चुका था। वो एनर्जी का जब फ्लो रुका था, वो बीमारी की शुरुआत थी, बीज बोया गया था। तो वो बीज जब बोया गया था तो हमको पता नहीं पड़ा, बीज जमीन के अंदर चला गया, फिर वो छोटा पौधा बन के बाहर आया तो हमने ध्यान नहीं दिया क्योंकि उससे कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ा। लेकिन फिर जब वो एक बड़ा पेड़ बना तब हमको लगा कि ये क्या हो गया, ये क्या चीज है, ये तो हमने कभी देखी नहीं थी, ये मेरे सामने क्या आ गया। तो फिर हम जाते हैं डॉक्टर के पास। अब डॉक्टर्स जो हैं उनके पास एक ही तरीका है, वो लाक्षणिक उपचार करते हैं। वो आप जो बताएंगे कि मुझे यहाँ दर्द है, वो यहाँ दर्द की दवा दे देंगे, या वो आपके टेस्ट लिखेंगे। आप उन टेस्ट के आधार पर वो आपको बताएंगे कि आपका ये अंग खराब हो गया है, वो उस अंग का ट्रीटमेंट शुरू कर देंगे। अंदर जो कुछ घट रहा है उसका आपको पता नहीं है कि ये जो ओरिजिन था, जहां से ये ओरिजिनेट हुआ था, उस पर मैं कोई काम नहीं कर रहा हूं, मैं सिर्फ जो लाक्षणिक है उसका उपचार कर रहा हूं। तो करीब तीन हजार चिकित्सा थेरेपी हैं जो केवल शरीर का ही उपचार करती है, उनके अंदर कहीं भी मन और आत्मा के लिए कोई उपचार नहीं है। मन और आत्मा का उपचार जब तक हम नहीं समझेंगे तब तक हम इन लाक्षणिक जो इलाज हैं इनमें फंसे रहेंगे और इसी के आधार पर हम अपना जितना भी पैसा हमारे पास होता है इन बीमारियों पर हम खर्च कर देते हैं, इस शरीर को वापस वैसा ही करने के लिए जैसा ये था। जैसा ये शरीर हमारे पास था उसको हमने ही उस स्थिति में पहुंचाया और उसको वापस पाने के लिए अब हमने जितना भी पैसा हमारे पास अवेलेबल है वो उस पर लगाते हैं। फिर भी उसकी जो जड़ है वो खत्म नहीं होती है उस बीमारी की। उस बीमारी से जो इफेक्ट आया है, जो अंग खराब हुआ है, सिर्फ उसका इलाज करके आपको थोड़ी राहत मिलती है, लेकिन क्योंकि वो बीज अभी वही है तो वो फिर वापस बढ़ जाता है, वापस फिर पैदा हो जाता है। और इसीलिए हम इसको एक एग्जाम्पल से समझें कि अगर एक झील के किनारे एक बिल्डिंग बनी हुई है, उस बिल्डिंग में उस बिल्डिंग में उसकी छाया उस पानी में पड़ रही है। अगर आपको कुछ भी सुधार करना है उस छाया में तो आप बिल्डिंग पर काम करेंगे तो वो छाया अपने आप ठीक हो जाएगी। और अगर पानी में जाके अगर आपने पानी को हिलाने की कोशिश की और उस छाया को ठीक करने की कोशिश की तो वो फिर वैसी की वैसी हो जाएगी। तो काम करने की जरूरत कहाँ है? काम करने की जरूरत है उस बिल्डिंग पर।